आगामी लोक सभा वविधान सभा चुनाव के मद्देनजर राज्य के पुलिस महासंचालक के निरदेश पर ग्रामीन पुलिस अधिक्षक ने नागपूर ग्रामीन पुलिस के अधिकारियों के ट्रांसफर किये हैं बोरी पुलिस थाने के पियाई भीमाजी हिंदुराव पाटील को बोरी पुलिस थाने से ट्रांसफर कर यातायात नियंतरन शाखा में बेजा गया है कलमेशवर थाने के पियाई को पुलिस नियंतरन कक्ष की बागदोर सौपी गई है जिला विशेश शाखा के P.I. अजय केश्वकर को मानव संसाधन विभाग का जिम्मा सौपा गया M.I.D.C. बोरी के P.I. महादेव आच्रेकर को जिला विशेश शाखा में भेजा गया है मौदा थाने के P.I. पराग पोटे को सुरक्षा विभाग का जिम्मा सौपा गया है इसी तरह रामटेक के सहायक पुलिस निरीकशक अमित पांडे को सुरक्षा विभाग का कार्यभार संभालना होगा कलमेशवर के सहायग पुलिस निरीकशक दिलीप पोटभरे को सावनेर भेजा गया है खापरखेडा के दीपक कांकरदवार को स्थानी अपराद शाखा में स्थाना अंतरित किया गया है मौदा के सतीश सोनेकर को यातायात नियंतरन शाखा का जिम्मा संभालना होगा सावनेर के शिवाजी नागवे को पुलिस स्टेशन बोरी भेजा गया है कलमेशवर के तेजराम मेशराम को मौदा पुलिस थाने में स्थाना अंतरित किया गया है खापा के मनोच खरसे को राम टेक थाने में भेजा गया है कन्हान के अमित आत्राम को कुही थाने में बेजा गया है। उम्रेड थाने की सुचिता मंडावले का कलमेश्वर थाने में ट्रांसफर कर दिया गया है। कुही के नितीश डोलीकर को खापरखेडा थाने में जाने को कहा गया है। खापर्खेडा की लक्ष्मी मतकुलकार को उम्रेड थाने में बेजा गया है। देवलापार की लिक्षमी घोड के को अब बेला पुलिस थाने में स्थाना मृत कर दिया गया है। देवलाप को उम्रेड उप्रभाग का राइटर बनाया गया है। खापर खेडा की मीनल का पगाते को नियंतरन कक्ष का जिम्मा संभालना हैगा। नागपुर जिला ग्रामीन के पुलिस अधिक्षक हर्श पोतदार ने ततकाल प्रभाव ने ये तबादले लागू किये है। लेटिस्ट अपडेट्स के लिए पावर अफ वन न्यूस को फॉलो कीजिए। झाल प्रामीन के लिए।